हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं अरुण, आपका ऑनलाइन cisco ट्रेनर, और आप सभी का स्वागत करता हूं अपनी एक और नई वीडियो में। सबसे पहले तो आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा कि काफ़ी समय से मैं बहुत वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन कुछ स्थितियाँ ऐसी रही थी कि वीडियो अपलोड करना पॉसिबल नहीं था। लेकिन आई होप अब सब कुछ ठीक है और आपको लगातार अब के लिए मैं वीडियो बनाता रहूँगा। बहुत सारी टेक्नोलॉजी हैं जिनके वीडियो लगभग कंप्लीट हैं बट अपलोड नहीं हो पाए, जिनमें I S I S routing protocol है और बहुत सारी वैन सर्विसेज भी हैं, लेकिन <clears throat> उनमें थोड़ा सा भी काम बाकी है। तो आई होप जल्दी से जल्दी वो आपको देखने के लिए मिलेंगी। अभी जो मैं आपको वीडियो दे रहा हूँ ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है और इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए और प्रोडक्शन एनवायरनमेंट के हिसाब से भी देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल सर्विस है। बेसिकली आज मैं आपको बताऊंगा Layer 3 Redundancy Services के बारे में। Layer 3 Redundancy Services का मतलब <clears throat> कि बेसिकली जस्ट लाइक अगर आप नेटवर्क को किसी भी लोकल लैन को कॉन्फ़िगर करते हो, मतलब आपके पास लैन के मशीन्स होते हैं और उससे आप कनेक्ट करके रखते हो इस तरीके से, तो कोई भी मशीन कहीं भी किसी भी कंप्यूटर से बात कर सकती है अपना सेम नेटवर्क के अंदर। मतलब आपके पास एक लोकल एरिया नेटवर्क है जस्ट लाइक 10.00/8 और ये पी सी वन है, ये पी सी टू है और पी सी थ्री है। ये तीनों को अगर आपको आपस में कनेक्टिविटी करनी है तो जस्ट आपको कुछ नहीं करना होता, इस नेटवर्क रेंज की एक आईपी आपको यहाँ पर असाइन करनी होती है। असाइन करने के बाद आपको बस लेयर 2 कनेक्टिविटी को ओके करना है, switching के थ्रू करना है या हब के थ्रू करना है, आपको बेसिकली कनेक्ट कर लेना है और ये तीनों सेम सबनेट में बात करने लगते हैं। तो ये तो हो गया लैन। लेकिन अगर आपको किसी डिफरेंट नेटवर्क आईडी के साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, जस्ट लाइक आपके पास और भी कोई डिफरेंट नेटवर्क है with the different subnet, just like यहाँ पर 20.0.0.0 का आपने एक नेटवर्क लिया हुआ है और उनकी भी आईपी इस तरीके से है और ये भी एक switching के थ्रू कनेक्ट है। इनमें अगर आप बात करना चाहते हो तब आपको राउटर की रिक्वायरमेंट होती है। राउटर क्या है, जो दो डिफरेंट नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करा सकता है। कनेक्टिविटी के लिए आपका ये जो लोकल सबनेट है इससे आप एक वायर लेते हो, राउटर के इंटरफेस पर लगाते हो, दूसरे से भी राउटर के इंटरफेस पर लगाते हो और इस इंटरफेस को भी इस सबनेट का मेंबर बनाते हो। Means you need a IP here just like 10.004।
ये आईपी <clears throat> इसमें सबनेट, इसी सबनेट का एक पार्ट होती है और राउटर का ये वाला इंटरफेस इस लोकल लैन का मेंबर बन जाता है। मेंबर बनने के बाद अब इनको बाहर जाना है, मींस ये जो पी सी थ्री है ये twenty dot zero zero three से अगर कम्युनिकेट करना चाहती है तो अब इसको यहाँ पर गेटवे की आईपी की रिक्वायरमेंट होगी। गेटवे वो एंट्री और एग्जिट पॉइंट होती है जिससे आपका नेटवर्क की मशीन किसी आउटसाइड वर्ल्ड से कम्युनिकेट करती है। इस राउटर के बाद वैन हो या क्लाउड हो, कुछ भी हो, इंटरनेट पर जाना है या किसी और नेटवर्क पर जाना है, then you need a gateway IP address. Gateway basically यहाँ पर देखा जाए तो राउटर की आईपी है और इसी इंटरफेस के राउटर का आपको मैक एड्रेस भी चाहिए होता है, क्योंकि लेयर टू हेडर और लेयर थ्री हेडर दोनों की रिक्वायरमेंट है एक पैकेट एनकैप्सुलेशन के लिए। तो गेटवे का मैक एड्रेस जब भी कहीं बाहर जाना होता है तो ये जो पीसी है गेटवे को डिस्कवर करते हैं और गेटवे के मैक एड्रेस पर अपना लेयर टू हेडर क्रिएट करते हैं और डेस्टिनेशन आईपी आपके रिमोट नेटवर्क की ही होती है और पैकेट को रिलीज कर दिया जाता है। ये पैकेट ट्रैवल करता हुआ आपके लैन सबनेट, लैन एनवायरनमेंट से पैकेट ट्रैवल करता हुआ आपके राउटर के इंटरफेस पर आता है। राउटर उसको रिजॉल्व करता है और फॉरवर्डिंग मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग डिसीजंस आते हैं और ये रिक्वायर्ड जो एग्जैक्ट एग्जिट इंटरफेस है उसको फाइंड आउट करके बाहर निकल जाता है। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर है कि अगर आपको किसी आउटसाइड वर्ल्ड से जुड़ना है, आपकी मशीन जिसका एक नेटवर्क आईडी या उसकी आईपी एड्रेस किसी नेटवर्क की है, जस्ट लाइक टेन की है, और वो किसी डिफरेंट नेटवर्क से बात करना चाहता है, जस्ट लाइक ट्वेंटी से बात करना चाहता है, then you required a gateway IP address. बिना गेटवे के आप बाहर कम्युनिकेट नहीं कर सकते। अब बात आती है <clears throat> Redundancy की। अभी इस डिज़ाइन को देखते हैं तो आपके पास एक राउटर है और एक राउटर के पास एक सिंगल इंटरफेस है। अगर ये इंटरफेस फेल हो जाए, अगर ये वाला इंटरफेस आपका बंद हो जाए किसी रीज़न से, तो आपका जो नेटवर्क है, आपका जो इनसाइड नेटवर्क है, जो मशीन्स हैं, जो यूज़र्स हैं, वो आउटसाइड वर्ल्ड से कभी भी कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आप क्या करोगे, <clears throat> या तो आप इस राउटर को ठीक करोगे या एक और राउटर लेकर आओगे और उसमें वायरिंग करोगे, उसमें एक आईपी एड्रेस दोगे और उसका गेटवे एड्रेस यहाँ पर असाइन करोगे। आपको गेटवे चेंज करना पड़ेगा। मीन्स अभी अगर आप सिंगल राउटर के ऊपर काम करते हो तो एक सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर है आपके पास, मतलब अगर फेल होता है तो आपके पास बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं बचता और किसी भी तरीके से आप बाहर कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे। ऐसे केसेस में जो प्रोडक्शन एनवायरनमेंट है उनमें मल्टीपल गेटवेज के ऑप्शन रखे गए हैं। मल्टीपल गेटवे का मतलब गेटवे Redundancy सर्विस बनाई जाती हैं। आपके पास एक से ज़्यादा राउटर रखे जाते हैं। ये जो राउटर्स हैं ये भी बाहर से कम्युनिकेट कर सकते हैं, मीन्स इनके पास कनेक्टिविटी होती है आउटसाइड वर्ल्ड के लिए, और आपका जो यूज़र नेटवर्क है इनके भी कम्युनिकेशन इनके साथ सेटअप किया जाता है। ये हो गया Redundancy, मीन्स एक फेल होगा तो दूसरा उसकी जगह आ जाएगा, उसकी जगह एक्टिव हो जाएगा और आपके जो पीसी हैं एक पाथ की जगह दूसरे पाथ से बाहर निकल सकता है। तो ये जो गेटवे हैं <clears throat> इनमें जब ये मल्टीपल गेटवेज का ऑप्शन आप लगाते हो तो बहुत सारी सर्विसेज शुरू हुई थी, जस्ट लाइक प्रॉक्सी आपसे <clears throat> अभी क्या आप डिस्कवर कर सकते हो ऑटोमेटिक गेटवे, मीन्स अगर आपके पास आपने केवल राउटर लगा दिया और लैन सबनेट का पार्ट बना दिया और पॉइंट फेल हो जाता है तो आपको मैनुअली जाकर या डीएचसीपी के थ्रू अगर एक्वायर करते हो आपको गेटवे के आईपी एड्रेसेस के बारे में अपने इन यूजर्स को इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी मैनुअली। बड़े नेटवर्क पर बात करें तो बहुत प्रॉब्लम दे सकता है, मीन्स आपका राउटर का फेलियर कब होगा, फिर आप मैनुअल जाओगे तो उसमें टाइम लग सकता है, और जितनी देर तक फेल ओवर आपका रिकवर हो पाएगा, आपका गेटवे दोबारा से लाइव हो पाएगा, उतनी देर तक का आपका जो डेटा ट्रांसमिशन हैं वो बंद हो जाएंगे। तो ऐसे केसेस में <clears throat> layer three automatic redundancy services को बनाया गया, जिनमें तीन चार सर्विस हम देखते हैं, जिसमें एक सर्विस है आपकी HSRP, एक है VRRP और एक है GLBP। ये तीनों सर्विस हैं जिनके बारे में मैं अलग अलग वीडियोस में आपको बताऊंगा, लेकिन फिलहाल जो मैं भी आपको बता रहा हूँ just basically gateway redundancy services हैं। ये किस तरीके से काम करती हैं, क्या करती हैं। Redundancy Layer टू और Layer थ्री दोनों में बहुत ज़रूरी है। अगर आप नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर हैं तो आपको रिडंडेंसी के ऊपर यानी फेल ओवर के बारे में ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। मीन्स अगर आप स्विचेस भी लगाते हो तो आपको एक से ज़्यादा स्विचेस के साथ कनेक्टिविटी बनानी चाहिए जिससे रिडंडेंसी हो। अगर इंटर स्विच लिंक आप बना रहे हो तो ऐसा नहीं है एक स्विच एक ही पोर्ट से दोनों स्विच को कनेक्ट करके रखें, आप एक से ज़्यादा वायरिंग उनके बीच में करें जिससे अगर एक सिंगल पोर्ट फेल होता है तो दूसरा ऑटोमेटिक लाइव हो जाए। ठीक है, इसमें <clears throat> जो फेल ओवर है Layer टू में स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल जो है वो इस फेल ओवर सर्विस को प्रोवाइड करता है, क्योंकि switching के अपने भी काफ़ी सारे लूप्स के कॉन्सेप्ट हैं। अगर स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल नहीं होगा तो लूप बन जाते हैं। उसके लिए स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल अपने एक सर्विस चलाता है और रिडंडेंसी को प्रोवाइड करता रहता है बिना किसी लूप जनरेशन के। तो switching के लूपिंग, switching की रिडंडेंसी को कभी जब switching के टॉपिक्स होंगे तब डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम बात करते हैं अपने Layer थ्री Services के बारे में। Layer थ्री के मतलब में अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे टर्म्स हैं जो आप बुक्स में या डॉक्यूमेंट्स में या नोट्स में आप देख सकते हो। एक आता है कि Layer थ्री Redundancy, जैसे मैंने अभी टॉपिक में लिखा था, इसे कह सकते हैं। आप इन्हें कह सकते हैं <clears throat> जो फर्स्ट हॉप Redundancy प्रोटोकॉल्स, जो टेक्निकल टर्म्स हैं कि अगर आप Layer three service redundancy service लगाते हैं तो उनकी टेक्निकल नेमिंग क्या है। तो फर्स्ट हॉप FHRP बोलते हैं इसको। तो FHRP main service name है, इसके अंदर आपकी जो सर्विसेज आती हैं, FHRP basically gateway redundancy provide करने के एक लॉजिकल डेफिनेशंस हैं। इसके अंदर तीन सर्विसेज आती हैं। FHRP में आ जाते हैं आपके HSRP, आ जाता है VRRP और आ जाता है GLBP।
ये तीन सर्विसेज हैं जो आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लगा सकते हो, लेकिन जो इनको कंक्लूड करती है टर्म वो है फर्स्ट हॉप। फर्स्ट हॉप का मतलब आपका पहला राउटर, जिसे आप लोग कहते हो गेटवे। मीन्स इंटरव्यू में आपसे पूछा जा सकता है भाई Layer 3 Redundancy Services के बारे में बताइए। इसका मतलब जो आपका रिक्रूटर है वो H S R P, V R R P, G L B P के बारे में जानना चाहता है। अगर वो कहता है एफ एच आर पी के बारे में बताइए तो भी वो इन्हीं टर्म्स के बारे में सुनना चाहता है। अगर वो कहता है गेटवे Redundancy Services के बारे में बताइए तो भी इन्हीं डिस्कस, इन टॉपिक्स को डिस्कस करना चाहता है वो आपसे, तो उसका मतलब यही है। सीधा H S R P, V R R P, G L B P कहता है तो बहुत क्लियर आंसर है जो आप दे सकते हो, लेकिन अगर वो एफ एच आर पी बोलता है तो भी आपको इन्हीं के बारे में डिस्कशन करना है। अगर वो गेटवे Redundancy Services कहता है तो भी आपको इन्हीं के बारे में बात करना है, या Layer 3 Redundancy प्रोटोकॉल्स क्या हैं, सर्विसेज क्या हैं। तो इसका मतलब आपका जो रिक्रूटर है वो आपसे इन सर्विसेज के बारे में जानना चाहता है या क्वेश्चन पूछना चाहता है। फिलहाल बात कर लेते हैं जो गेटवे Redundancy Services हैं इनका कोर कॉन्सेप्ट क्या है, किस तरीके से वर्क करती हैं। इस वीडियो में आपको कोर कॉन्सेप्ट के बारे में बताऊंगा और फिर नेक्स्ट वीडियो में पर्टिकुलर ये जो ट्रिपल, ये जो तीनों सर्विस हैं इनके लिए अलग-अलग बताऊंगा। <clears throat> बेसिकली जो S S R, F H R P है इसके पीछे एक वर्चुअल राउटर का कॉन्सेप्ट है। वो क्या है सबसे पहले आप समझ लीजिए। जस्ट लाइक ये मेरा लैन है, मेरे पास तीन मशीनें हैं, ठीक, और आपने मल्टीपल गेटवेज रखे हुए हैं, यानी कि सेट ऑफ राउटर रखा है और इनसे आपका आउटसाइड वर्ल्ड कनेक्ट हो जाता है। वैन समझ लीजिए आप। यहाँ पर क्या है, <clears throat> आपको सबसे पहले कॉमन सबनेट की ज़रूरत होगी, क्योंकि आप इन चारों को एज ए गेटवे Redundancy के लिए यूज़ करना चाहते हैं। जो चारों राउटर्स हैं आपके, जस्ट लाइक राउटर 1 हो गया, राउटर 2 है, राउटर 3 है, राउटर 4 है। इनमें क्या करना है, सबसे पहले आपको एक सबनेट को यूज़ करना है। मैं यहाँ यूज़ कर लेते हैं ten dot zero zero slash eight. आपको सभी पर सेम आईपी देनी है, से, मतलब सेम नेटवर्क की आईपी देनी है। यहाँ दे दिया ten dot one, ten dot two, ten dot three, ten dot four, इस पीसी को दे दिया ten dot five, ten dot six, ten dot seven, ठीक। अब ये जो तीनों मशीनें हैं, अगर इनको वैन से कम्युनिकेशन बनाना है या अपना कोई भी डेटा उधर भेजना है, रिसीव करना है, तो इन्हें क्या चाहिए होगा, गेटवे। तो आपको इन चारों में से एक राउटर को एज ए गेटवे यूज़ करना पड़ेगा। एक सिंगल राउटर को जस्ट लाइक आपने सोच लिया कि राउटर 1 की डिफॉल्ट गेटवे रहेगा, तो आप यहाँ जाकर डॉट वन दे सकते हो, इसमें भी डिफॉल्ट गेटवे डॉट वन दोगे, इसमें भी डिफॉल्ट गेटवे डॉट वन दोगे। तो जैसे आप इसमें डिफॉल्ट गेटवे डॉट वन रखोगे तो आपके थ्रू इस गेटवे का मैक एड्रेस भी डिस्कवर कर लिया जाएगा, और अगर भेजना चाहेंगे तो सारा जितना भी ट्रैफिक है आपका, जितना भी ट्रैफिक फ्लो है सभी का, वो वाया राउटर 1 ही आप भेज पाओगे। राउटर 1 फेल हो जाता है तो ये जो तीनों राउटर्स रखे हैं इनमें से किसी भी एक राउटर को आप डिफॉल्ट गेटवे यहाँ पर चेंज कर सकते हो मैनुअली, ठीक। मैनुअल चेंज करोगे तो फेल ओवर की जगह, अ, मतलब सॉरी, इसके फेल होने के बाद राउटर 2 एक्टिव राउटर बन जाएगा और आपका डेटा जाने लगेगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये ऑटोमेटिक चेंज नहीं होगा। तो ऑटोमेटिक फेल ओवर के लिए एफ एच आर पी services को बनाया गया।
उसमें क्या है कि किसी भी राउटर के फिजिकल आईपी को, यहाँ इन्होंने कॉन्सेप्ट लॉन्च किया वर्चुअल राउटर। वर्चुअल राउटर क्या चीज़ है? ये एक इल्यूजन है आपके यूजर्स के लिए। यहाँ आता है concept virtual router. Virtual router का मतलब एक राउटर ऐसा है <clears throat> यहाँ उसके ऊपर एक इसी सबनेट की एक आईपी है, जस्ट लाइक 10.0.0.0.100। ये जो आईपी है वर्चुअल राउटर की आईपी कहा जाती है और ये है आपकी गेटवे की आईपी। ये जो एफएचआरपी सर्विस लगाने के बाद एफएचआरपी सर्विस क्या करती है, एक वर्चुअल राउटर का कॉन्सेप्ट जनरेट करती है और एक वर्चुअल आईपी को ऐसे यहाँ डिफॉल्ट गेटवे दिया जाता है। अब यहाँ 10.1 ना देके आप 10.100 देंगे। मतलब इस राउटर के, ये जो आपके राउटर्स हैं इनके एक ग्रुप में बनाया जाता है और इस ग्रुप के ऊपर एक वर्चुअल आईपी होती है। ये जो वर्चुअल आईपी है ये इनके ऊपर लाइव रहती है। यहाँ मीन्स अगर आपको कम्युनिकेशन करना है, आपका ये जो पीसी है, अब ये फिजिकल इस राउटर के इंटरफेस की आईपी के ऊपर अपना डिफ़ॉल्ट गेटवे सेट नहीं करेगा। ये जो वर्चुअल आईपी है ये एज इट इज़ इसके इनके ऊपर डिफ़ॉल्ट गेटवे डाल दी जाएगी। इस वर्चुअल आईपी के साथ ही एक वर्चुअल मैक भी होता है, क्योंकि आपको लेयर टू चलाना है तो लेयर थ्री का आपको मैक एड्रेस भी चाहिए होगा। तो इस वर्चुअल राउटर से आपको दो चीज़ें मिल जाती हैं। आपको मिल जाता है एक आपका डिफ़ॉल्ट गेटवे का एड्रेस जो कि 10.0.0.100 हमने यहाँ सेलेक्ट कर लिया, और आपको एक चाहिए होता है वर्चुअल मैक। ये मैक क्या है, जो SERVICES हैं इनके रिजर्व मैक एड्रेस रेंज है, वहाँ से ये इसको ऑटोमेटिकली क्रिएट कर लेते हैं। और अब जो पीसी के पास जो फिजिकल डिफ़ॉल्ट गेटवे आईपी आएगी ये, और जब वो मैक डिस्कवर करेगा तो जो वर्चुअल मैक आपका जो एफएचआरपी सर्विस जनरेट करेंगे वो आपको मिल जाएगा। ये तो हो गया पीसी के पर्सपेक्टिव से बात, लेकिन अगर आप राउटर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हो तो ये राउटर्स क्या है कि जिनको आप रेजिडेंसी में सॉरी Redundancy में रखना चाहते हो तो इन राउटर्स का एक ग्रुप तैयार किया जाता है, इनको एक ग्रुप क्रिएट किया जाता है। ग्रुप में डिफ़ॉल्ट गेटवेज का ग्रुप है, सभी एक कॉमन सबनेट के मेंबर होते हैं और इनके ऊपर ये एफएचआरपी सर्विस रन कर दी जाती है। एफएचआरपी सर्विस रन होने के बाद ये आपस में अपने नेगोशिएशन SERVICES चलाते हैं। मीन्स इनके पास अपने हर सर्विस के पास अपने पैकेट्स हैं, ये अपने हेलो पैकेट्स के थ्रू एक दूसरे के, के साथ नेगोशिएशन सेट करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, और कम्युनिकेशन करने के बाद ये एक प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग अपने इन चारों ग्रुप में से एक को, एक राउटर को, किसी भी एक राउटर को एज ए मास्टर समझ लीजिए आप, एक मास्टर राउटर सेलेक्ट कर लेते हैं। मास्टर क्या होता है, जो कॉन्फ़िगरेशन वाइज या एडमिनिस्ट्रेटर ने जिसको सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दी हो उस राउटर को मास्टर सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके ऊपर वो जो आपकी वर्चुअल आईपी है वो लाइव हो जाती है। मीन्स मास्टर राउटर का क्या रोल होता है कि ये जितने भी यूज़र से जो मैक रिक्वेस्ट आ रही हैं यही मास्टर राउटर उनको रिजॉल्व करता है और यूज़र से आने वाले सारे डेटा को अपने थ्रू ही बाईपास कराता है। जस्ट लाइक अगर मैं एफ एच आर पी कोई भी सर्विस लगाता हूँ उन तीनों में से, तो R one, R two, R three, R four आपस में बात करेंगे। बात करने के बाद नेगोशिएशन करेंगे। नेगोशिएशन करने के बाद इन चारों राउटर्स के रोल डिसाइड होंगे और रोल्स में से एक को आप समझ लीजिए, ये राउटर जो है आपका प्राइमरी राउटर होगा मास्टर, जैसे यूज़र ने एडमिनिस्ट्रेटर ने इसको रोल कहा कि भाई आप इसे कर लीजिए। आप मैनुअली भी इसको फोर्सफुली किसी भी राउटर को मास्टर या कह लीजिए प्राइमरी राउटर बना सकते हैं, प्राइमरी गेटवे बना सकते हैं, या ये ऑटोमेटिकली भी एक सिलेक्शन प्रोसीजर के थ्रू इन चारों राउटर्स में से किसी एक राउटर आपका एक्टिवली मास्टर का रोल प्ले करेगा। मास्टर का काम क्या है कि पीसी से आने वाले हर आर्प रिक्वेस्ट को रिजॉल्व करना, उनसे वर्चुअल मैक एड्रेस देना और अपना आईपी एड्रेस देना जो उसका डिफ़ॉल्ट गेटवे से रिजॉल्व हो रहा है। ठीक है, तो मास्टर राउटर का काम क्या है, <clears throat> जब तक वो लाइव है तो सारा यूज़र का डेटा है जो आपका इनसाइड नेटवर्क है सारा मास्टर राउटर्स के थ्रू बाईपास होता रहेगा। In case of master failure, अगर मास्टर फेल हो जाता है तो वो जो कम्युनिकेशनल लैंग्वेज है उसके जो हेलोज हैं वो जाने बंद हो जाते हैं, उसका होल्ड एक्सपायर हो जाता है जस्ट लाइक राउटिंग प्रोटोकॉल। और ये बाकी के जो rest of the group member हैं, इन तीनों ग्रुप मेंबर में से एक राउटर अपना भी रोल फिर प्रमोट करके ये मास्टर बन जाता है। According to the configure attribute, according to the configure priorities, इन तीनों ग्रुप मेंबर में से किसी एक राउटर के पास वो रोल शिफ्ट हो जाता है और जो मैक रेजोल्यूशन की जो प्रोसीजर्स है वो राउटर फिर उसको रिजॉल्व करने लगता है। पीसी को ये नहीं पता लग पाता कभी भी कि आपका जो गेटवे था जिसके थ्रू आप बाईपास हो रहे थे वो डाउन हो गया है, क्योंकि जो गेटवे है वो वर्चुअल आईपी है और वो वर्चुअल आईपी पुराना जो राउटर फेल हुआ है अभी डिफॉल्ट गेटवे वहाँ से शिफ्ट होकर जो नया आपका गेटवे डिसाइड किया है जो मास्टर राउटर होगा उसके ऊपर शिफ्ट हो जाती है और वो सारा यूज़र का डेटा दूसरी जगह से उसके ऊपर बाईपास होने लग जाता है। अगर ये दूसरा भी फेल हो जाता है तो फिर बाकी के जो ग्रुप मेंबर्स हैं वो उनमें से एक का रोल अपना मास्टर या प्राइमरी एक्टिव कुछ भी कह लीजिए जो आप समझ सकते हैं, मतलब वो सुपीरियर राउटर बन जाता है और फिर उसका काम हो जाता है इस वर्चुअल आईपी और वर्चुअल मैक को हैंडल करने का और यूज़र का डेटा अपने एग्जिट इंटरफेस से वैन तक पहुंचाने का। मीन्स एक जो F H R P service है वो एक तरीके की एक प्रोटोकॉल बेस्ड सर्विस समझ लीजिए, जिसमें राउटर्स का जो आपके गेटवेज हैं जिन्हें आप गेटवेज में बनाए जाते हैं उसका एक ग्रुप बनाया जाता है। ग्रुप बनाने के बाद उनके ऊपर एक कम्युनिकेशनल लैंग्वेज एक सर्विस चलाई जाती है। उस सर्विस के थ्रू ये आपस में पैकेट्स का एक्सचेंज करते हैं और अपने रोल डिसाइड करते हैं। रोल डिसाइड होने के बाद इनमें से एक राउटर एक एक्टिव राउटर कहलाता है जो एक्टिवली गेटवे बन जाता है और सारा यूज़र का डेटा उससे बाईपास होने लगता है। अगर वो फेल होता है तो बाकी के ग्रुप मेंबर में से दूसरा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है, दूसरा भी फेल होता है तो तीसरा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है और बहुत ही कम टाइम में आपका गेटवे न्यू गेटवे पे रोल ओवर हो जाते हैं और आपका किसी भी तरीके का डेटा ट्रांसमिशन में एरर्स नहीं आते। तो बेसिकली एक वर्चुअल राउटर का कॉन्सेप्ट बनाया है, किसी फिजिकल राउटर की फिजिकल इंटरफेस की आईपी को ऐसे डिफॉल्ट गेटवे कंसिडर ना कराकर एक वर्चुअल आईपी को बनाया जाता है जो फ्लोट करते रहते हैं राउटर्स के ग्रुप के अंदर, जो अपने रिडंडेंसी के लिए राउटर्स लगाए हैं। और इस तरीके से आपकी जो एफ SHRP services हैं, Layer थ्री Redundancy सर्विस हैं, ये एक्टिवली चलती रहती हैं और आपके नेटवर्क में आउटेज या कह लीजिए कम्युनिकेशन ब्रेक देखने को नहीं मिलता। इसलिए प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सर्विस है, इसको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप ये समझ लीजिए मैक्सिमम इंटरव्यूज़ के अंदर इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, Layer थ्री स्विच और राउटर्स के ऊपर आप इसे कॉन्फ़िगर कर सकते हो, इसलिए switching का भी पार्ट है और राउटिंग का भी पार्ट है। बेसिकली आईपी सर्विसेज में इसको रखा जाता है। आईपी से रिलेटेड जो सर्विसेज हैं, मतलब राउटिंग प्रोटोकॉल्स के अलावा just like network address translation की आप बात कर लीजिए, वो अभी आईपी सर्विसेज का पार्ट है। तो आईपी सर्विसेज के अंदर आप मान सकते हैं कि एफएचआरपी को कैटेगराइज किया गया है। तो ऐसी बहुत सारी सर्विसेज हैं आईपी सर्विसेज रिलेटेड, जिसके मैं आगे फ्यूचर में वीडियोस दूंगा आपको। तो फिलहाल <clears throat> इस वीडियो में यहीं तक है और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एफ एच एस आर पी की जो सर्विसेज हैं, अलग अलग सर्विसेज, वो किस किस तरीके से हैं और कैसे कैसे वर्क करती हैं, और उनकी कॉन्फ़िगरेशन भी देखेंगे और उनके थ्योरेटिकल पोर्शंस भी देखेंगे। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी और आशा करता हूँ कि मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.